Speak English by Sanjeev Kadyan. स्थिर चीज़ों को देखना इंग्लिश में सी कहलाता है। गतिशील चीज़ों को देखने को इंग्लिश में वॉच कहते हैं। वॉच। किसी वस्तु को लंबे समय तक देखने को इंग्लिश में नोटिस कहते हैं। ज़्यादा वस्तु को लंबे समय तक देखने को ऑब्जर्व कहते हैं। अचानक से किसी चीज़ को देखना लुक कहलाता है। किसी गंभीर विषय को देखने को इंग्लिश में इंस्पेक्ट बोलते हैं। मोबाइल्स में वायरस को देखना डिटेक्ट कहलाता है। बड़े स्तर पर सामान को देखना सुपरवाइज कहलाता है। किसी लड़के या लड़की को लंबे समय तक देखना स्टेयर कहलाता है। किसी समस्या को देखना डिसर्न कहलाता है। समूह में किसी को देखना आइडेंटिफाई कहलाता है। किसी को इज़्ज़त से देखना रिगार्ड कहलाता है। किसी विषय को बारीकी से देखना एग्जामिन कहलाता है। सचेत करने के लिए देखना लुक एट कहलाता है। मोबाइल्स की फ़ाइल में वायरस को देखना डिटेक्ट कहलाता है। डिटेक्ट। किसी के घर में कमरे में देखना पीप कहलाता है। कि बिना अनुमति के किसी के कमरे में देखना पीक कहलाता है। P double E K peek, झांकना भी इसे आप बोल सकते हैं। लंबे समय के बाद किसी को देखना रिकॉग्नाइज कहलाता है। अपराध को होते हुए देखना विटनेस कहलाता है।
एज ए नाउन इसे आप गवाह भी बोलते हैं। तो जब आप किसी को देखते हैं, किसी अपराध को होते हुए विटनेस होता है। किसी दृश्य को देखना व्यू कहलाता है। View as a noun view का मीनिंग सीन या सीनरी भी होता है। कुछ पल के लिए देखना ग्लिम्प्स होता है। एक झलक दिखाना फ्लैश कहलाता है। दो चीजों के बीच अंतर देखना डिस्टिंग्विश कहलाता है। डिस्टिंग्विश डिफरेंस के लिए यूज किया जाता है। तो ये सारे वर्ड्स माय डियर आपके हिंदी टू इंग्लिश हैं। आप समझिए देखने को इंग्लिश में कैसे यूज करेंगे और सीखें इंग्लिश को और try to learn words and sentences so that you can be able to speak English. Spy, एक देश से दूसरे देश में देखने को स्पाई कहते हैं। तो you may contact Sanjeev Kadyan to learn English watch englishmantra1। तो इस टाइप से इंग्लिश को सीखिए और यूज कीजिए लाइफ में। तो माय डियर फ्रेंड्स, आज तक जो कंटेंट्स हुआ उसके लिए वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.